नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है Rajdeep Sajwan और आज हम बात करेंगे साउथ के सबसे बड़े सुपरस्टार Mahesh Babu की सुपरहिट फिल्म बिजनेसमैन के बजट, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी सी वीडियो ला सकूँ।
ఇంత పవర్లో ఉంటే మనకే వార్నింగ్ ఇచ్చాడంటే వాడికి గట్స్ ఉండాలి లేదా బ్రెయిన్ అయినా ఉండాలి.
दोस्तों बिजनेसमैन एक तेलुगु भाषा में बनी एक एक्शन क्राइम फिल्म थी जो कि 13 जनवरी 2013 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में हमें मुख्य भूमिका में नजर आए थे Mahesh Babu, काजल अग्रवाल, प्रकाश राज, एम नस्सर, शिवाजी शिंदे, रजा मुराद, सुब्बा राजू, ब्रह्मा जी, भारत रेड्डी, पुरी जगन्नाथ और बंदला गणेश। इस फिल्म के डायरेक्टर थे खुद पुरी जगन्नाथ, जो कि आई स्मार्ट शंकर, पोखरी, टेम्पर और बद्री जैसी कई बेहतरीन फिल्में बना चुके हैं। वहीं प्रोड्यूसर की बात करें तो इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे आर आर वेंकट। इस फिल्म की कहानी लिखी थी खुद डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ ने और फिल्म में म्यूजिक दिया था एस थमन ने। वहीं फिल्म के बजट की बात करें तो फिल्म का कुल बजट 15 करोड़ था और उसने बॉक्स ऑफिस पर 40 करोड़ की अच्छी कमाई की थी। वहीं फिल्म के गानों की बात करें तो फिल्म में टोटल 5 गाने थे और सभी के सभी गाने सुपरहिट साबित हुए थे। इसके अलावा ये 2012 की तीसरी सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाली तेलुगु फिल्म थी। पहले नंबर पर एस एस राजामौली की फिल्म मक्खी थी, दूसरे नंबर पर पवन कल्याण की फिल्म गब्बर सिंह थी और तीसरे नंबर पर यह फिल्म थी। इस फिल्म की कहानी की बात करें तो इस फिल्म की कहानी एक ऐसे आदमी पर बेस्ड थी जो कि पूरे मुंबई पर राज करना चाहता था और इस फिल्म में Mahesh Babu ने एक सूर्या नाम के लड़के का किरदार निभाया था जो कि पूरे मुंबई पर राज करना चाहता था। इसलिए वह अपने दोस्त के पास मुंबई जाता है और उसे अपना पीए बनाकर उसे काम करवाता है। तभी एक दिन वह अपने पड़ोस में देखता है कि बैंक वाले ज़बरदस्ती उनका घर खाली करवा रहे हैं, तो वह उनके पास जाता है और उनसे कहता है कि वह उनका सारा लोन चुका देगा। पहले तो लोगों को उसकी बातों पर यकीन नहीं होता है, लेकिन बाद में सूर्या उनका विश्वास जीत लेता है और मुंबई पर राज करने के लिए वह वहां के लोकल गुंडों को पता लगाता है और उन्हें मारता है। उसके बाद उनसे कहता है कि वह उसके साथ काम करेंगे तो वह उन्हें हर महीने सैलरी देगा और उसके बाद गुंडे उसकी बात मान जाते हैं। इसके अलावा वह मुंबई के पुलिस कमिश्नर की बेटी चित्रा को अपने प्यार में फंसा लेता है और उसके सामने वह एक बड़ा बिजनेसमैन होने का नाटक करता है और शकील नाम के एक गुंडे को मारने के लिए वह वहां के एक नेता का साथ मांगता है।
और वह भी उसकी बात मान जाता है और धीरे धीरे सूर्या पूरी मुंबई में सूर्या भाई के नाम से फेमस हो जाता है, जिससे पुलिस कमिश्नर काफ़ी घबरा जाते हैं और वे अपने आदमियों को उसका पता लगाने के लिए भेज देते हैं। पहली बार तो वह बच जाता है, लेकिन दूसरी बार पुलिस उसे अरेस्ट कर लेती है और वह पुलिस कमिश्नर को बताता है कि उसने उसकी बेटी को किडनैप कर रखा है, इसलिए पुलिस वालों को मजबूर होकर उसे छोड़ना पड़ता है। इसके अलावा सूर्या बस्ती वालों की बैंक से उनकी ज़मीन के कागजात छुड़ाने में मदद करता है और फिल्म के एंड में प्रकाश राज की एंट्री होती है, जो चित्रा को किडनैप करके रखता है और सूर्या को खुद को मारने के लिए कहता है। तो इस प्रकार इस फिल्म की कहानी लिखी हुई थी। इसके अलावा काजल अग्रवाल इस फिल्म में Mahesh Babu की लवर के रूप में नजर आई थी और एम नसर उसके पिता के रूप में और शिवाजी शिंदे एक मंत्री के रूप में नजर आए थे। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में। फैक्ट नंबर एक, दोस्तों डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ की Mahesh Babu के साथ ये दूसरी फिल्म थी। इससे पहले वे 2006 में उनके साथ पुकरी में काम कर चुके थे। फैक्ट नंबर दो, दोस्तों पहले इस फिल्म में लीड हीरोइन का किरदार श्रुति हसन को ऑफर किया गया था, लेकिन उन्होंने इसे करने से मना कर दिया था क्योंकि वे उस समय किसी दूसरी फिल्म में बिजी थी, जिस कारण ये रोल काजल अग्रवाल को मिल गया। फैक्ट नंबर तीन, दोस्तों फिल्म की ज़्यादातर शूटिंग मुंबई और उसके आसपास के इलाकों में हुई थी। फिल्म की शूटिंग के लिए खासतौर पर ऐसे इलाके को चुना गया था जहां पर झोपड़ियां और कच्चे मकान हो। फैक्ट नंबर चार, दोस्तों इस फिल्म में Mahesh Babu और काजल अग्रवाल के बीच एक किसिंग सीन था, जिसे करने से पहले Mahesh Babu ने अपनी पत्नी नम्रता शिरोडकर से परमिशन ली थी और उसके बाद ही इस सीन की शूटिंग हुई थी। फैक्ट नंबर पाँच, दोस्तों इस फिल्म में एक आइटम सॉन्ग था जिसके लिए पहले हंसिका मोटवानी को अप्रोच किया गया था, लेकिन उन्होंने इसे करने से मना कर दिया था और उसके बाद श्वेता भारद्वाज को इस फिल्म में आइटम सॉन्ग करने का मौका मिला। फैक्ट नंबर छः, दोस्तों इस फिल्म के राइटर और डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ ने भी इस फिल्म में एक छोटा सा किरदार निभाया था। वह इस फिल्म में एक टैक्सी ड्राइवर के रूप में नजर आए थे। फैक्ट नंबर सात, दोस्तों इस फिल्म में आपने गौर किया होगा कि फिल्म के किसी भी सीन में आपको ब्रह्मानंदम अली या सुनील जैसे कोई भी कॉमेडियन नजर नहीं आए होंगे। ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि इस फिल्म में Mahesh Babu एक स्पेसिफिक कैरेक्टर प्ले कर रहे थे, वरना साउथ की कुछ गिनी चुनी फिल्में ही होंगे जिनमें इन्होंने काम ना किया हो। फैक्ट नंबर आठ, दोस्तों इस फिल्म में एक गाना था जिसका नाम पिल्ला चाव था और इस गाने के लिए एस थमन को काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया गया था क्योंकि उन्होंने बिना परमिशन के इटालियन सॉन्ग बेला सिवाओ के म्यूजिक का इस्तेमाल इस गाने में किया था। फैक्ट नंबर नौ, दोस्तों इस फिल्म के टाइटल बिजनेसमैन को लेकर भी काफ़ी विवाद हुआ था क्योंकि इसे पहले ही किसी दूसरी फिल्म में इस्तेमाल किया जा चुका था, लेकिन बाद में आंध्र प्रदेश के फिल्म चैम्बर बोर्ड ने इस ने ये टाइटल रखने की परमिशन दे दी।
फैक्ट नंबर 10, दूसरे फिल्म के कुछ डायलॉग्स और एक गाना जिसका नाम था we want bad boys को लेकर काफ़ी विवाद हुआ था, जिस कारण कुछ संगठनों ने इस फिल्म की रील जला दी थी और फिल्म के गाने के खिलाफ भी केस किया गया था क्योंकि इसमें कुछ गालियों का इस्तेमाल किया गया था। फैक्ट नंबर 11, दोस्तों इस फिल्म के हिट हो जाने के बाद डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ इसका हिंदी में रीमेक बनाना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने रणबीर कपूर को अप्रोच किया था और उनके लिए स्पेशल स्क्रीनिंग भी रखी थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया था। उसके बाद 2013 में इस फिल्म का रीमेक बंगाली भाषा में बॉस नाम से बना। फैक्ट नंबर 12, दोस्तों इस फिल्म को तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम में बिजनेसमैन के नाम से ही रिलीज़ किया गया था, जबकि हिंदी में तो दोस्तों ये थे इस फिल्म से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। साथ ही साथ यदि आप किसी दूसरे साथ ही साथ यदि आप किसी दूसरी फिल्म के अननोन फैक्ट्स भी जानना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखें।